Hi everyone, this is Prashant from Academics for CSE. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ छियासठवीं बीपीएससी मुख्य परीक्षा के दृष्टिकोण से बिहार बजट 2021-22 को मैं डिस्कस करूंगा। आज का जो मेरा वीडियो है वह मुख्यतः जो हाल ही में बिहार सरकार के द्वारा बिहार विधानसभा के पटल पर बजट को पेश किया गया था, उस बजट में ऐसे कौन-कौन से प्रावधान किए गए हैं जो हमारे छियासठवीं बीपीएससी मुख्य परीक्षा के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो सकते हैं, उन सभी टॉपिक्स को मैं डिस्कस करूंगा। देखिए, अगर विगत वर्षों के प्रश्न पत्रों का अवलोकन किया जाए तो बजट से संबंधित कोई भी इंडिपेंडेंट प्रश्न नहीं पूछे गए हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको बजट को या फिर आर्थिक समीक्षा को आपको पढ़नी नहीं है, आपको अवश्य पढ़नी है, क्योंकि जितने भी प्रश्न आपको वहाँ पर एग्जाम में पूछे जाएंगे, चाहे वह इकोनॉमिक्स का प्रश्न हो सकता है, ज्योग्राफी का प्रश्न हो सकता है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के प्रश्न हो सकते हैं, तो ये सभी जो भी प्रश्न आएंगे उसमें आप आंकड़ों के रूप में बिहार सरकार के द्वारा हाल ही में पेश किए गए बजट और आर्थिक समीक्षा के मुख्य प्रावधानों को शामिल कर सकते हैं। तो बिहार का बजट या फिर आर्थिक समीक्षा आपको अवश्य पढ़नी चाहिए, क्योंकि अगर वहां पर प्रश्न आए और इन सभी डेटा को या फिर बिहार सरकार के द्वारा भविष्य में कौन-कौन से कार्य किए जाएंगे या फिर विगत वर्षों में क्या-क्या कार्य किए जा चुके हैं, इन सभी डेटा को आप वहां अगर अपने उत्तर में शामिल करते हैं तो आपके उत्तर की एक तो स्टैंडर्ड बढ़ जाएगा, दूसरा है कि जो भी आप वहां पर सेंटेंस लिखेंगे उसकी प्रामाणिकता बढ़ जाएगी। तो यह अवश्य है कि आप बजट को काफ़ी अच्छे तरीके से देखें, ठीक है। अगर स्थिति ये भी हो सकती है कि बिहार बजट से संबंधित प्रश्न को पूछा जाए, या फिर जब आप मेंस परीक्षा के बाद जब आप इंटरव्यू में जाएंगे तो वहां पर निस्संदेह इससे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। और चूंकि छियासठवीं बीपीएससी का जो इंटरव्यू है वह मेंस परीक्षा के तुरंत बाद इसी वर्ष आयोजित होगी, तो उसके लिए भी आपको 21-22 की ही बजट को आपको फॉलो करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर बजट से संबंधित प्रश्न अगर पूछे गए तो इस संदर्भ में आ सकता है कि बिहार के सामाजिक आर्थिक विकास के लिए बिहार सरकार के द्वारा कौन-कौन से बजट में प्रावधान किए गए, या फिर आत्मनिर्भर बिहार के निर्माण के लिए बिहार सरकार द्वारा हाल ही में पेश किए गए बजट में कौन-कौन से प्रावधान किए गए हैं, सात निश्चय से संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो ओवरऑल यह हमारा आज का डिस्कशन का बिंदु होगा। तो सबसे पहले यह देखिए कि आत्मनिर्भर बिहार के लिए बिहार सरकार ने चार हजार सात सौ इकसठ करोड़ रुपए का प्रावधान किया है। यानी कि आत्मनिर्भर जिस प्रकार से भारत सरकार आत्मनिर्भर भारत पर ध्यान दे रही है, उसी प्रकार से बिहार सरकार ने आत्मनिर्भर बिहार पर फोकस करने की बात की रही कर रही है। आत्मनिर्भर बिहार कहने का मतलब है स्वरोजगार को बढ़ावा देना, है ना, लोगों को ट्रेंड करना, कुशल बनाना, स्किल डेवलपमेंट करना, यही हमारा आत्मनिर्भर बिहार होगा और यही बिहार के विकास का मूल मंत्र होगा। तो बजट के संबंध में संक्षिप्त चर्चा करते हैं।
बजट का अगर आकार देखें, हालांकि ये प्रीलिम्स फैक्ट का है कि बजट का आकार कितना है, विगत वर्षों की तुलना में कितनी प्रतिशत की वृद्धि हुई, या तो यह प्रीलिम्स फैक्ट है या फिर इंटरव्यू में आपसे इस प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो बजट का अभी आकार है हमारा दो लाख अठारह हजार करोड़, विगत वर्षों की तुलना में तीन पॉइंट जीरो एट प्रतिशत की वृद्धि हुई है। क्योंकि अगर दो हज़ार दो हज़ार बीस इक्कीस का बजट देखें तो बजट का आकार दो लाख ग्यारह हजार सात सौ इकसठ करोड़ रुपए था, अब वह बढ़कर हो गया है दो लाख अठारह हजार तीन सौ दो करोड़ रुपया। यह हमारा बजट का आकार है। अगर इसमें प्रीलिम फैक्ट से देखें कि पूरा बजट में जो, जो भी राजस्व आवंटन की बात की गई है तो वह पैसे कहाँ से आएंगे और सभी पैसों कहाँ कहाँ पर वे खर्च किए जाएंगे। जैसे राज्य सरकार के कर राजस्व से प्राप्ति होगी सोलह पॉइंट जीरो प्रतिशत, है ना। इसके अलावा केंद्र सरकार से अनुदान के रूप में twenty four point nine six प्रतिशत की प्राप्ति होगी। और पूरे बजट का कितना प्रतिशत राशि किस क्षेत्र में खर्च की जाएगी, तो यहाँ पर देखिए आर्थिक सेवा के रूप में 25.97 प्रतिशत रुपया खर्च की जाएगी, लोक ऋण के रूप में, ऋण व पेशगियों के रूप में, सामान्य सेवाओं के रूप में ये दिया हुआ है। तो ये प्रीलिम्स फैक्ट्स है, इसलिए मैं इसे ज़्यादा डिटेल से नहीं बता रहा हूँ। अब जो मेंस के लिए जो दृष्टिकोण से जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उस पर आते हैं। मेंस के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है कि बिहार सरकार के द्वारा एक विकसित बिहार बनाने के लिए, सामाजिक आर्थिक डेवलपमेंट के लिए कौन-कौन से बजटीय आवंटन किए गए हैं, कौन-कौन से बजट संबंधी प्रावधान किए गए हैं। तो इसके लिए हमने कुल मिलाकर 10 सेक्टर को चिन्हित किया है जो कि बिहार सरकार के द्वारा जिस पर काफ़ी ज़्यादा फोकस की गई, और इन 10 सेक्टर में वे सभी सेक्टर समाहित हैं जो कि विकसित बिहार बनाने के लिए, बनाने के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। जिनमें सबसे पहला जो आता है वह है एजुकेशन, शिक्षा क्षेत्र जो है। शिक्षा क्षेत्र में अड़तीस, लगभग अड़तीस हजार करोड़ रुपए खर्च करने की बात की जा रही है। शिक्षा क्षेत्र में हमने कई भागों में इसे बांटा, कंप्यूटर शिक्षा, खेल शिक्षा, स्त्री शिक्षा, कई हमने डिवाइड भागों में इसे बांटा है, जिसमें पहली बार कंप्यूटर शिक्षा की चर्चा यहाँ पर की गई है। इस बजट में जो प्रावधान किया गया उसमें है कि अब राज्य के सरकारी विद्यालयों में कक्षा छः और उससे ऊपर के विद्यार्थी भी अब कंप्यूटर शिक्षा ग्रहण करेंगे। यानी कि अब बच्चों को मध्य जो विद्यालय होता है कक्षा छः से ऊपर के क्लास में कंप्यूटर शिक्षा दिया जाएगा। तो आप समझ सकते हैं कि बच्चों में स्किल डेवलपमेंट आएगी, कंप्यूटर के बारे में उन्हें जानकारी मिलेगी, तो वे बड़े होकर स्वरोजगार जैसे कार्यक्रम को शुरू कर सकते हैं। तो कंप्यूटर शिक्षा की बात की गई है। स्त्री शिक्षा, आप स्त्री शिक्षा में आप देखे ही होंगे कि बिहार सरकार के द्वारा विगत कुछ वर्षों में देखा जाए तो स्त्री शिक्षा की दिशा में क्रांतिकारी परिवर्तन किए गए हैं, चाहे उन्हें प्रोत्साहन पैकेज देने की बात हो या फिर उनके नामांकन अनुपात बढ़ाने के लिए आप प्राइमरी एजुकेशन की बात करें तो उन्हें शायद कक्षा नाइन्थ में उन्हें साइकिल दी जाती है, पोशाक दी जाती है, मिड डे मील उन्हें जो स्कूल में उनका नामांकन बढ़े, इस हिसाब से कई सारे कार्यक्रम शुरू किए गए हैं। लेकिन इस बार के बजट में जो मेन प्रावधान किया गया है वह है इन्हें प्रोत्साहन राशि को बढ़ा दिया गया है। पिछले वर्ष के चुनाव के दौरान इसकी घोषणा की गई थी और जिसको बजट के रूप में इस बार स्वीकृति दी गई है। तो शिक्षा के अंतर्गत कंप्यूटर शिक्षा महत्वपूर्ण है, स्त्री शिक्षा महत्वपूर्ण है। अब आते हैं खेल के दृष्टिकोण से। खेल के दृष्टिकोण से अगर देखें तो बिहार सरकार के द्वारा तीन महत्वपूर्ण यूनिवर्सिटी खोलने की बात की गई है, जिनमें एक तो है खेल यूनिवर्सिटी, मेडिकल यूनिवर्सिटी और इंजीनियरिंग। मेडिकल और इंजीनियरिंग के संबंध में अभी कोई ज़्यादा विस्तृत रूप से इसकी चर्चा नहीं की गई है, लेकिन खेल विश्वविद्यालय की चर्चा अवश्य की गई है और इसका निर्माण राजगीर में किया जाएगा। अगर कृषि शिक्षा की बात करें तो कृषि शिक्षा को बिहार सरकार के द्वारा पहली बार अपने स्कूली पाठ्यक्रम में शामिल करने की चर्चा की गई है और इसके जरिए क्या होगा तो जो छोटे छोटे बच्चे हैं या फिर जो प्राइमरी एजुकेशन के हैं, मध्य विद्यालय में उच्चतर माध्यमिक, माध्यमिक जहाँ पर भी बच्चे पढ़ रहे हैं उनमें कृषि के बारे में जागरूकता आएगी, कृषि शिक्षा दी जाएगी, कृषि में आधुनिकीकरण को किस प्रकार से बढ़ावा दिया जाए, किसानों की आय को किस प्रकार से बढ़ाया जाए, कृषि के अलावा कौन कौन से स्वरोजगार से संबंधित कार्यक्रम ग्रामीण स्तर पर किए जा सकते हैं, क्षेत्रीय स्तर पर किए जा सकते हैं। अगर इन सभी शिक्षा को बच्चों को प्रोवाइड की जाए तो निस्संदेह बिहार में जो कृषि के क्षेत्र में बदलाव आ सकते हैं या फिर शिक्षा के क्षेत्र में ऐसे बदलाव देखने को आने वाले वर्षों में देखे जा सकते हैं या देखने को मिल सकते हैं। तो सामाजिक आर्थिक विकास की जो रीढ़ कही जाती है वह है हमारा एजुकेशन और हेल्थ। तो हमने एजुकेशन सेक्टर को डिस्कस किया, अब देखते हैं हेल्थ सेक्टर। हेल्थ सेक्टर की जो हेल्थ सेक्टर पर इस समय सरकार के द्वारा काफ़ी फोकस किया गया है, क्योंकि इसका सबसे महत्वपूर्ण कारण जो है वह कोविड नाइन्टीन और इससे उत्पन्न चुनौतियां। अब कोविड नाइन्टीन का जिस प्रकार से प्रसार हुआ है तो आने वाले वर्षों में ऐसे महामारी हमें देखने को ना मिले या इससे जन क्षति न्यूनतम हो, इसके लिए ग्रामीण स्तर तक स्वास्थ्य सुविधाओं को सुदृढ़ करने का संकल्प लिया गया। जिला और अनुमंडल अस्पताल से जो प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र हैं उनसे उन्हें जोड़ा गया, जिला और अनुमंडल अस्पताल को जोड़ा गया है और राज्य के दस जिलों में नए मेडिकल अस्पताल खोलने की घोषणा की गई है। साथ ही पहले से जो नौ जिलों में मेडिकल अस्पताल खोले गए हैं उन्हें एक मॉडल हॉस्पिटल के रूप में विकसित करने की बात की गई है। इसके साथ ही Bihar university of health sciences की स्थापना की घोषणा की गई है। साथ ही पटना सिटी में आयुष अस्पताल बनाने की घोषणा की गई है। तो आप देख सकते हैं कि बिहार सरकार के द्वारा स्वास्थ्य के क्षेत्र में कुल मिलाकर लगभग तेरह हजार दो सौ चौंसठ करोड़ रुपए खर्च किए जाने का प्रावधान किया गया, जिसमें सरकार मुख्य रूप से स्वास्थ्य के क्षेत्र में जो मूलभूत सुविधाएं हैं उसे सुदृढ़ करने पर फोकस कर रही है। ग्रामीण क्षेत्रों तक प्रत्येक लोगों तक सार्वभौमिक रूप से स्वास्थ्य सुविधाएं, स्वास्थ्य कवरेज प्रोवाइड किया जाए, इसके लिए।
मेडिकल कॉलेज अस्पताल खोलने की बात की गई है। नए नए जो प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है उन्हें जिला स्वास्थ्य अस्पताल या फिर अनुमंडल अस्पताल से जोड़ने का कार्य किया जा, किए जाने की बात की गई है। तो इस प्रकार से स्वास्थ्य के क्षेत्र में जो कि सामाजिक आर्थिक विकास की रीढ़ हमने कहा शिक्षा और स्वास्थ्य के क्षेत्र में, तो इन दो सेक्टर बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब देखते हैं कि रोजगार के लिए, चूंकि अर्थव्यवस्था तब तक विकसित नहीं कर सकती जब तक कि वहाँ के लोग या तो स्वरोजगार नहीं करेंगे या फिर वहाँ के लोग रोजगार में किसी प्रकार से इन्वॉल्व नहीं होंगे, तब तक उस राज्य का या राष्ट्र का विकास नहीं हो सकता, वहाँ की जनसंख्या समृद्ध नहीं हो सकती है, खुशहाल नहीं हो सकती है। तो रोजगार के अवसर को बढ़ाने के लिए बिहार सरकार ने बजट के माध्यम से स्किल डेवलपमेंट एंड उद्यमिता विकास नामक एक नए विभाग बनाने पर फोकस कर रही है। इसका कहना है कि स्वरोजगार के अवसर को बढ़ाने के लिए हम एक अलग से डिपार्टमेंट बनाएंगे और उस डिपार्टमेंट का नाम रखेंगे skill development and entrepreneurship development. तो इस प्रकार से बिहार सरकार रोजगार देने के लिए काफ़ी ज़्यादा गंभीर है। साथ ही साथ कौशल विकास के लिए हर जिले में मेगा स्किल सेंटर खोलने की बात की गई है और इसके अलावा जितने जिले में या फिर लोकल लेवल पर आईटीआई पॉलिटेक्निक की स्थापना की गई है तो उन्हें सेंटर ऑफ एक्सेलेंस बनाया जाएगा। रोजगार के अंतर्गत जो मेन सेंटर देखा जाए तो बिहार सरकार ने स्वरोजगार को बनाया है, यानी रोजगार के अंतर्गत मुख्यतः स्वरोजगार पर फोकस किया जाएगा। आप इसके अलावा देखें, हमने शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, अब देखते हैं ग्रामीण विकास। तो ग्रामीण विकास चूंकि बिहार की जो मेन अर्थव्यवस्था की जो रीढ़ है वह हमारा गांव है, वह हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर है। तो जब तक ग्रामीण विकास नहीं होगी तब तक बिहार की अर्थव्यवस्था उन्नत नहीं हो सकती है। तो बिहार सरकार ने ग्रामीण विकास के लिए कई सारे रोड मैप बनाए हैं। यही इसी रोड मैप का परिणाम है कि सात निश्चय पार्ट टू के माध्यम से बिहार सरकार ने स्वच्छ गांव समृद्ध गांव बनाने पर फोकस कर रही है और इसके लिए सोलर स्ट्रीट लाइट के लिए डेढ़ सौ करोड़ रुपया आवंटित किए गए हैं। सोलर स्ट्रीट लाइट, आप समझिए कितना महत्वपूर्ण इनिशिएटिव बिहार सरकार ने लिया है। बिहार सरकार का मानना है कि गांव जब तक स्वच्छ नहीं होंगे, गांव जब तक समृद्ध नहीं होंगे, तब तक बिहार विकसित राज्य की श्रेणी में नहीं आ सकता है। इसीलिए विकसित बिहार बनाने के लिए उसने गांव को विकास का केंद्र बनाया है और गांव गांव में सबसे पहले सोलर स्ट्रीट लाइट की व्यवस्था करने की बात की गई है। सोलर स्ट्रीट लाइट यानी कि सौर ऊर्जा से संचालित होंगे गांव की गलियां, ठीक है। तो अब गांव की गलियों में भी आपको बिजली, आपको लाइट की व्यवस्था देखने को मिलेगी और वो भी सौर ऊर्जा से संचालित होंगे यह व्यवस्था।
हर खेत तक सिंचाई का पानी पहुंचे, इसके लिए अलग से 550 करोड़ रुपए का आवंटन किया है। ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार सृजन के लिए पशुपालन, मत्स्य पालन, दुग्ध उत्पादन आदि को पेशा का आधार बनाया जाएगा। साथ ही साथ ग्रामीण सड़कों का निर्माण किया जाएगा। यानी कि बिहार सरकार ग्रामीण क्षेत्र में आधारभूत संरचना के विकास के लिए प्रतिबद्ध है। ग्रामीण क्षेत्र में आ, सोलर लाइट की व्यवस्था हो, नई सड़कों के निर्माण की व्यवस्था हो, हर खेत तक सिंचाई के लिए पानी उपलब्ध कराना हो, या फिर ग्रामीण अर्थव्यवस्था में पशुपालन को विकसित करना हो, इसके लिए बिहार सरकार ने अपने बजट के माध्यम से विभिन्न प्रकार के आवंटन किए हैं। इसके अलावा एक और जो महत्वपूर्ण बात है वह है एमएसपी को लेकर। एमएसपी मिनिमम सपोर्ट प्राइस आप जानते होंगे क्योंकि आप बहुत ज़्यादा इस समय न्यूज़ में है और एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। बिहार में अभी तक जो था वह धान और गेहूं के संबंध में ही वह एमएसपी दी जाती थी। किस क्षेत्र में? धान और गेहूं के क्षेत्र में। पहली बार बिहार सरकार ने दलहन पर एमएसपी देने की घोषणा की है। यानी कि अब अगर कोई किसान दलहन का उत्पादन करता है तो उसे भी मिनिमम सपोर्ट प्राइस के तहत उसे खरीद की जाएगी। तो यह इससे कहीं ना कहीं किसानों की आय बढ़ेगी, क्योंकि अगर वह मंडी से बाहर अगर आप लोकल मार्केट में अगर आप बेचोगे तो हो सकता है कि उसे एक वहन करने लायक मूल्य ना मिल पाए। तो सरकार अगर उस पर एमएसपी देती है तो निस्संदेह किसानों की आय उस पर बढ़ेगी। साथ ही साथ बिहार सरकार पशुपालन की भूमिका और देसी गायों के संरक्षण के लिए, उनके वंश के संरक्षण के लिए, नस्ल के संरक्षण के लिए गोवंश विकास संस्थान की बात कर रही है। ठीक है, तो हमने ग्रामीण विकास को देखा जो कि अर्थव्यवस्था की महत्वपूर्ण रीढ़ है। एक और महत्वपूर्ण सेक्टर है एनर्जी। हमने यहाँ पर सेक्टर वाइज डिस्कस किया है तो यह महत्वपूर्ण बन जाता है टॉपिक, तो यह टॉपिक काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अब जैसे यहाँ पर एनर्जी डिस्कस करें तो आप एनर्जी से रिलेटेड कोई भी प्रश्न आए बिहार सरकार के द्वारा किए जा रहे कार्य को आप उसमें शामिल कर सकते हैं, है ना। तो यहाँ सेक्टर वाइज इसीलिए हमने किया है ताकि आप लोगों को सुविधा हो। एनर्जी के अंतर्गत बिहार सरकार के द्वारा जो फोकस किया जा रहा है वह है focus on green power. Bihar सरकार ग्रीन पावर को विकास के लिए, ग्रीन पावर कहने का मतलब हो गया जैसे कि सौर ऊर्जा, है ना, पवन ऊर्जा। चूँकि बिहार में इसकी सुविधा नहीं है कि पवन ऊर्जा या फिर का ज़्यादा बड़े स्तर पर इसका विकास किया जाए, लेकिन बिहार सरकार ने सौर ऊर्जा पर काफ़ी ज़्यादा फोकस कर रही है। लखीसराय के कजरा एवं भागलपुर के पीरपैंती में सौर ऊर्जा परियोजना की स्थापना की चर्चा की गई है। 250 megawatt grid connected ground mounted solar power plant की स्थापना की चर्चा की गई है। जल जीवन हरियाली अभियान के तहत अगर देखें तो भारत राज्य सॉरी बिहार के जितने भी ब्लॉक हैं, वे ब्लॉक ऑफिस हो, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र हो या फिर पंचायत भवन हो, उच्चतर माध्यमिक विद्यालय के भवन हो, तो उनके ऊपर रूफ टॉप प्लान के जरिए सोलर एनर्जी का वहाँ पर विकास किया जाएगा। तो आप देखिए, चूंकि जैसे मान लेते हैं उदाहरण के लिए कोई पंचायत भवन की यह बिल्डिंग बनी हुई है, चूँकि यह ऊपर में खाली है, बिल्डिंग बनी हुई है पंचायत भवन, नीचे में कार्यालय है, वहाँ पर पदाधिकारी लोग, कर्मचारी लोग वहाँ पर बैठते हैं और दैनिक गतिविधियों को संचालित करते हैं। और चूँकि छत पर जगह खाली है तो वहाँ पर सोलर प्लांट स्थापित किया जा सकता है। इससे क्या होगा, उस बिल्डिंग को मिलने वाली बिजली की जो सुविधा होगी वो वहीं से इलेक्ट्रिसिटी, ऊपर छत पर सोलर प्लांट लगा हुआ है वहाँ से उसे इलेक्ट्रिसिटी मिल जाएगी। और अगर वह बचती है, इलेक्ट्रिसिटी सरप्लस होती है, तो वह अगल बगल के आसपास के जो भी बिल्डिंग है, जो भी संस्थान है, जो भी घर है, वहाँ पर उसे सर, उसे वहाँ पर प्रोवाइड किया जा सकता है। तो रूफटॉप सोलर प्लांट के जरिए बिहार सरकार विभिन्न बहुत अधिक मात्रा में सौर ऊर्जा के उत्पादन पर फोकस कर रही है, उत्पादन की दिशा में कार्य कर रही है। तो यह था एनर्जी। एनर्जी में मुख्यतः सोलर एनर्जी पर फोकस कर रही है बिहार सरकार। अब है परिवहन। परिवहन का मतलब है कि आपका, अगर आप ग्रामीण क्षेत्र में रह रहे हो तो जो मुख्य सड़कें हैं उससे आपका गांव कनेक्ट जल्दी हो, आप मुख्य सड़कों पर आसानी से सुविधाजनक बारहमासी सड़क जिसे कह सकते हो वहाँ पर आप आसानी से पहुँच सकें। तो परिवहन के विकास के लिए निस्संदेह बिहार सरकार प्रतिबद्ध है। अब, अब आप देखेंगे कि विगत कुछ वर्षों में बिहार सरकार ने इस क्षेत्र में काफ़ी ज़्यादा कार्य किया है, इसीलिए ग्रामीण क्षेत्रों में भी देखेंगे तो सड़कें बन चुकी है। तो अब उससे आगे लेवल पर जाकर बिहार सरकार को काम करना है। तो इसके लिए प्रत्येक प्रमंडल में अंतर्राज्यीय बस टर्मिनल का निर्माण किए जाने की चर्चा की गई है। अंतर्राज्यीय बस, बस टर्मिनल का निर्माण हाल ही में पटना में किया गया है। आप अभी सुविधा हुई है, वहाँ से सिर्फ गया और जहानाबाद की बसें मिलती है, लेकिन अभी वह निर्माणाधीन है। पटना में अंतर्राज्यीय बस टर्मिनल का निर्माण नए सिरे से किया गया है, पाटलिपुत्रा में है संभवतः। तो यह सभी प्रमंडल में अब ऐसे टर्मिनल का निर्माण किया जाएगा। पटना मेट्रो का निर्माण बहुत दिन से न्यूज में रहा है, तो कुछ दिनों में आपकी जो सितंबर 2024 तक यह बन चुकी होगी, पटना मेट्रो का निर्माण कंप्लीट हो जाएगा। साथ ही साथ अब सरकार जो है, बिहार सरकार, वह हवाई कनेक्टिविटी पर फोकस कर रही है, एयर कनेक्टिविटी पर फोकस कर रही है। और बिहार सरकार की कोशिश है कि आने वाले एक से दो वर्ष के अंदर बिहार के जितने भी मेन सिटी हैं उनको हवाई उड़ानें वहां से शुरू करने का कार्य किया जाए। तो आप देख सकते हैं कि बिहार सरकार द्वारा किस प्रकार से प्रगतिशील कार्यक्रम लाए गए हैं बिहार बजट के माध्यम से कि एक विकसित बिहार की नींव रखी जा सके। तो यह है हमारा परिवहन। अब आते हैं पर्यटन सेक्टर। चूँकि बिहार में अगर आप देखेंगे तो कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहां पे पर्यटन की विकास की काफ़ी ज़्यादा संभावनाएं हैं। गया है, पटना है, नालंदा, राजगीर, ऐसे कई क्षेत्र हैं, पावापुरी, ऐसे कई क्षेत्र हैं जहां पर पर्यटन की सुविधाएं अगर विकसित कर दी जाए तो बिहार सरकार को बहुत ज़्यादा रेवेन्यू की प्राप्ति हो सकती है। तो पर्यटकों की सुविधा के लिए देखा जाए तो पटना और गया में कम्युनिटी हॉल और विश्रामालय का निर्माण। विश्रामालय का मतलब होता है विश्राम जोड़ आलय, विश्राम करने के लिए घर की व्यवस्था करने की चर्चा की गई है। साथ ही साथ Jain circuit, Kanwari circuit, Gandhi circuit, बौद्ध व सूफी सर्किट के विकास की बात की गई है। इसके जरिए जो भी जैन धर्म से संबंधित क्षेत्र है, गांधी दर्शन से संबंधित क्षेत्र है, बौद्ध धर्म से संबंधित क्षेत्र है, तो उन क्षेत्रों को आपस में कनेक्ट किया जाएगा और उसके माध्यम से एक वहाँ पे पर्यटन हब के रूप में उसे विकसित किया जाएगा। तो यह हमारे सरकार का रोड मैप है। इसके अलावा स्वदेश दर्शन योजना के तहत उत्तर बिहार के पर्यटन केंद्रों का विकास किया जाएगा। उत्तर बिहार के कुछ पर्यटन केंद्रों को चिन्हित करके पर्यटन मंत्रालय इस पर कार्य कर रही है और स्वदेश दर्शन योजना जो है उसके तहत इसे जोड़ा जाएगा। अब देखते हैं शहरीकरण को बढ़ावा, क्योंकि बिहार की अर्थव्यवस्था निस्संदेह ग्रामीण अर्थव्यवस्था इसकी रीढ़ है, लेकिन बिहार में जो शहरीकरण वह तेजी से शहरी आबादी बढ़ रही है, शहरी क्षेत्र तेजी से यहाँ पर बढ़ रहे हैं और बिहार सरकार इसीलिए 109 नए नगर पंचायत और 8 नए नगर परिषद के गठन की चर्चा बिहार सरकार के द्वारा की गई है। इसके अलावा पुराने के जो नगर पंचायत हैं उन्हें नगर परिषद में उत्क्रमित किया जाएगा, उसे वहाँ पे आगे एक्सटेंड किया जाएगा। पाँच नगर परिषद को नगर निगम का दर्जा दिया जाएगा। तो इससे कहीं ना कहीं उनकी, वहाँ के लोगों की आबादी, रहन सहन है ना, उसका स्तर बढ़ जाएगा। जो नगर पालिका है उसे नगर निगम, नगर परिषद है उसे नगर पालिका, नगर पंचायत है उसे नगर परिषद। तो इस तरीके से उत्क्रमित करने का फ़ायदा यह होता है कि एक तो जनता की स्टैंडर्ड बढ़ती है, वहाँ पर चूँकि उसका क्षेत्र विस्तृत हो जाता है, सरकार को वहाँ के विकास के लिए रोड मैप बनाने में आसानी होती है। तो सरकार का मुख्य ध्येय है कि शहरीकरण के माध्यम से बिहार को आगे बढ़ाया जाए। शहर में रहने वाले बेघर और भूमिहीन गरीबों के लिए बहुमंजिला भवन बनाने की चर्चा की जा रही है। यानी कि जो बेघर लोग हैं शहर क्षेत्र में रह रहे हैं तो उसके लिए बहुमंजिला इमारत बनाई जाएगी। आप देखते होंगे कि आप कहीं भी दिल्ली में जाएं या फिर किसी भी मेन सिटी में जाएं तो वहाँ पर सड़क के किनारे है ना बहुत सारे बेघर लोग रहते हैं। रात में ऐसे ही रात्रि में आपको जहाँ पे पैदल चलने वाले पेडेस्ट्रियन का जो जगह होता है वहाँ पे वो सोए रहते हैं। तो उन्हें बसाने के लिए बिहार सरकार, चूँकि इससे कहीं ना कहीं शहरों की जो छवि है वह बर्बाद होती है और चूँकि वे सुरक्षित तरीके से रह रह नहीं पाते, तो इसके लिए बिहार सरकार एक विश्रामालय बहुमंजिला भवन बनाने की दिशा में कार्य कर रही है। शहरों में वृद्ध जनों के लिए आश्रय स्थल बनाने की चर्चा की गई है। साथ ही साथ जो हमारा स्मार्ट सिटी है, चार हमारे स्मार्ट सिटी के तहत चार क्षेत्र को चिन्हित किया गया है, ये आपको जानकारी होनी चाहिए। वे चार क्षेत्र कौन कौन से हैं? पटना है, बिहार शरीफ, भागलपुर, मुजफ्फरपुर है। तो यहाँ के स्मार्ट सिटी संबंधी कार्यों में गति आएगी और शहरों में सौ फीसद स्ट्रीट लाइट और जलापूर्ति योजना पर सरकार कार्य कर रही है। यानी कि अब शहर की जो भी गलियां हैं उनमें हंड्रेड प्रतिशत यानी कि सौ फीसद स्ट्रीट लाइट होगी, चौबीसों घंटा वहाँ पर आपको स्ट्रीट लाइट की सुविधा उपलब्ध होगी, लेकिन यूज इसे रात्रि को ही करनी है।
अगला है पर्यावरण संरक्षण। पर्यावरण संरक्षण हमने इसीलिए अलग सेक्शन बनाया क्योंकि बिहार सरकार पिछले कुछ वर्षों से अगर देखा जाए तो पर्यावरण संरक्षण की दिशा में एक अपनी एक नज़ीर पेश कर रही है पूरे अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के अंदर। इसीलिए आप देखेंगे हाल ही में पिछले कुछ दिन पहले बिहार के मुख्यमंत्री के द्वारा संयुक्त राष्ट्र संघ में इस संदर्भ में अपना वक्तव्य और भाषण भी दिया गया था। बिहार सरकार को गेस्ट के रूप में वहाँ पे आमंत्रित किया गया था और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में इन्होंने यह बताया था कि बिहार सरकार किस प्रकार से पर्यावरण संरक्षण पर फोकस कर रही है। तो निसंदेह बिहार सरकार चाहे वह जैविक खेती के माध्यम से हो या फिर जैविक कॉरिडोर, हालांकि इसकी बात जो है बिहार सरकार पर्यावरण संरक्षण की दिशा में कृषि रोड मैप तीन के जरिए भी कार्य कर रही है। कृषि रोड मैप तीन की जो अवधि है 2017 से 2022 है, तो इसमें जैविक खेती करने की चर्चा हो, जैविक कॉरिडोर के निर्माण करने की बात की गई है और वह है हमारे पर्यावरण संरक्षण के लिए महत्वपूर्ण। इसके अलावा जल जीवन हरियाली अभियान के माध्यम से पूरे राज्य में वर्षा ऋतु में पौधारोपण कार्यक्रम चलाया जाएगा। पौधारोपण कार्यक्रम चलाया जाएगा तो हरियाली आपको देखने को मिलेंगे, वन क्षेत्र में वृद्धि होगी और इससे जो हमारा ग्लोबल वार्मिंग के जो इशू आ रहे हैं उसमें बदलाव देखने को मिलेंगे और कहीं ना कहीं पर्यावरण संरक्षण इसका महत्वपूर्ण कारण होगा। कटिहार में प्रवासी पक्षियों को संरक्षण और सामुदायिक सहभागिता से इको पर्यटन स्थल का विकास यानी कि इको टूरिज्म प्लेस का विकास किया जाएगा कटिहार में प्रवासी पक्षियों को संरक्षण करके और सामुदायिक सहभागिता के माध्यम से। तो बिहार सरकार पर्यावरण संरक्षण की दिशा में भी विभिन्न माध्यमों से इस दिशा में महत्वपूर्ण कार्य कर रही है। और अगला जो कि एक महत्वपूर्ण सेक्टर है वह है हमारा नारी सशक्तिकरण। नारी सशक्तिकरण क्योंकि बिहार सरकार का जो आ, सात निश्चय पार्ट टू है उसमें एक महत्वपूर्ण थीम है सशक्त महिला सक्षम महिला। यह सात निश्चय पार्ट टू का मुख्य एक थीम है, सशक्त महिला सक्षम महिला, यानी कि बिहार सरकार महिलाओं को सशक्त बनाने की दिशा में कार्य कर रही है, उन्हें सक्षम बनाने की दिशा में कार्य कर रही है। सशक्त कैसे बनाएगी तो उन्हें अब देखे होंगे कि जो भी अब इंटर उत्तीर्ण करने वाली अविवाहित बालिकाएं हैं उन्हें पच्चीस हजार रुपये प्रदान करती है और अगर ग्रेजुएट हैं तो उन्हें पचास हजार रुपये की राशि दी जाएगी। तो कहीं ना कहीं अगर वे आगे के एजुकेशन है ना, अगर वे इंटर उत्तीर्ण करने के बाद पच्चीस हज़ार रुपये मिलते हैं तो आप ग्रेजुएशन कर सकते हैं, मास्टर्स कोर्स कर सकते हैं। तो ऐसी सुविधा के जरिए उन्हें सशक्त बनाया जा रहा है, एजुकेटेड बनाया जा रहा है, सक्षम बनाया जा रहा है, आत्मनिर्भर बनाया जा रहा है। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण कार्य जो बिहार सरकार द्वारा किया जा रहा है, बिहार सरकार के द्वारा महिला विकास के लिए थर्टी थ्री प्रतिशत आरक्षण तो दिया गया, सॉरी संभवतः थर्टी फाइव प्रतिशत है, आप इसे देख लीजिएगा। तो इस आरक्षण के बाद, आरक्षण के साथ साथ अब जितने भी जिले के सरकारी कार्यालय हैं वहाँ पर उनकी जितनी प्रतिशत उनकी आ, वे कर्मचारी जितने प्रतिशत हैं उस अनुपात में वहाँ पर समानुपातिक भागीदारी दी जाएगी। यानी कि एक ऑफिस में पैंतीस प्रतिशत के आसपास स्टाफ, चाहे वह पदाधिकारी वर्ग से संबंधित हो या फिर कर्मचारी हो, वहाँ पर पैंतीस प्रतिशत जो कर्मचारी होंगे वह महिलाओं की आबादी होगी। आप जिस प्रकार से पुलिस क्षेत्र में देखते हैं, पुलिस लाइन में देखते हैं, तो उसी प्रकार के जिले के सभी सरकारी अस्पताल में अब ऐसा देखने को मिल सकता है। तो इस प्रकार से बिहार सरकार अब महिला कर्मियों की समानुपातिक भागीदारी बढ़ाने पर फोकस कर रही है। इसके अलावा उन्हें स्वरोजगार देने के लिए, उन्हें आत्मनिर्भर बनाने के लिए, इकोनॉमिकली स्ट्रांग बनाने के लिए बिहार सरकार उद्यम स्थापित करने पर, अगर कोई महिला बिहार में उद्यम स्थापित करती है और वह सरकार से कर्ज लेती है तो उसे 50 प्रतिशत की राशि अनुदान के रूप में दी जाएगी और अगले 50 प्रतिशत, शेष 50 प्रतिशत की राशि उसे ब्याज मुक्त ऋण के रूप में दी जाएगी। तो आप समझ सकते हैं कि कितनी ज़्यादा सुविधा बिहार सरकार के द्वारा प्रदान की जा रही है ताकि बिहार की महिलाएं पढ़ लिख कर आगे बढ़ें और बिहार को सशक्त एवं सक्षम बनाएं, आत्मनिर्भर बिहार के विकास में एक महत्वपूर्ण कड़ी के रूप में कार्य करें। तो दोस्तों, इस प्रकार से आज हमने इस वीडियो के माध्यम से बिहार सरकार के द्वारा हाल ही में पेश किए गए बजट के द्वारा सामाजिक आर्थिक बिहार के निर्माण में कौन-कौन से प्रावधान किए गए हैं, चाहे वह सात निश्चय पार्ट टू के माध्यम से इसे कर, क्रियान्वित करना हो, कृषि रोड मैप तीन के जरिए क्रियान्वित करना हो या फिर आत्मनिर्भर बिहार के जरिए से क्रियान्वित करना हो, बिहार सरकार एक विकसित बिहार बनाने को लेकर लेकर हमेशा से कटिबद्ध एवं प्रतिबद्ध है। और इसी के दृष्टिकोण से देखा जाए तो हाल ही में बिहार सरकार के द्वारा बिहार विधानसभा के पटल पर पेश किया गया बिहार का बजट 2021-22 इस दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। Thank you.